बिहार शिक्षक बहाली 2019 पर बहाली रुकवाने के लिए केस होने जा रहा है। ये एक्सक्लूसिव जानकारी हम आपको शिक्षा सुधार रोजगार के चैनल पर दे रहे हैं। मैं हूं नीरज और आप हैं शिक्षा सुधार रोजगार के साथ। आपको बता दें कि बिहार शिक्षक बहाली 2019 पर एक और केस की तैयारी है और इस केस के बाद बहाली प्रक्रिया और लंबा खिंचेगी। शिक्षक बहाली पर जो नया केस होने जा रहा है ये किसी फेल अभ्यर्थी द्वारा नहीं बल्कि पास अभ्यर्थियों के समूह द्वारा किया जा रहा है और बहाली प्रक्रिया में बहुत सारे बदलाव को लागू करवाने के लिए केस होने जा रहा है। आपको हम जो लिस्ट दिखाएंगे उस लिस्ट को देखने के बाद आप समझ पाएंगे कि अभ्यर्थी छिपे हुए तरीके से, दबे हुए तरीके से व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से पैसा इकट्ठा कर रहे हैं और जल्द ही बिहार शिक्षक बहाली पर बड़े वकील के साथ एक केस होगा। हम जो आपको जानकारी दे रहे हैं वो सबूत के साथ दे रहे हैं। आपके स्क्रीन पर अब वो लिस्ट होगा जिस लिस्ट में अभ्यर्थियों के नाम है और किस अभ्यर्थी ने कितना पैसा दिया है और वो अभ्यर्थी किस ज़िले से है, साफ तौर पर लिखा है। ये लिस्ट हमें व्हाट्सएप ग्रुप में मिला और आपत्तिजनक बातों के साथ ये लिस्ट मिला कि बिहार शिक्षक बहाली पर केस होगा, विभिन्न मुद्दों को लेकर केस हो रहा है। अगर ये केस हुआ तो अभ्यर्थी समझ जाएं कि बिहार शिक्षक बहाली 2019 जल्द सिमटने वाला नहीं है और विलंब और होगा। आप देख सकते हैं गौरव प्रताप जी रोहतास एक हज़ार प्लस एक हज़ार, हरिशंकर मिश्रा जी मधुबनी पच्चीस सौ रुपये। इसी तरीके से एक सौ तेरह अभ्यर्थियों का लिस्ट है जो कि पास अभ्यर्थी हैं और ये बिहार शिक्षक बहाली में विभिन्न मांगों और मुद्दों को लेकर केस करने जा रहे हैं। इससे बिहार शिक्षक बहाली में विलंब होना तय है क्योंकि इनकी मंशा बड़ी लग रही है और बड़े वकील और बड़े वक्तव्यों के साथ केस पटना हाईकोर्ट में जल्द ही लंबित होगा। और जिस तरह सहयोग राशि अभ्यर्थी दे रहे हैं आप समझ सकते हैं कि अगर ये केस हुआ तो विलंब होगा ही होगा 2019 शिक्षक बहाली में। अभी जनवरी तक नियोजन पत्र देने की बात सरकार और शिक्षा विभाग कर रही है, पर जैसे ही ये केस होगा विलंब मार्च अप्रैल तक हो सकता है। शिक्षा सुधार रोजगार को जो पीडीएफ मिला है वो आपके स्क्रीन पर है। इसमें अकाउंट नंबर के साथ पे फोन का नंबर और अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जिस पर आप संपर्क करके पैसा दे सकते हैं, पर हम किसी का नाम सार्वजनिक नहीं कर सकते और इसी कारण हम आपको सिर्फ दिखाना चाह रहे हैं कि कितने अभ्यर्थी हैं जिन्होंने पैसे दिए हैं और अब केस 2019 शिक्षक बहाली पर तय है। ऐसे में अगर ये केस होता है तो बहाली प्रक्रिया में विलंब संभव है और अभ्यर्थी।
जो ये सोच रहे हैं कि गर्दनी बाग में धरना प्रदर्शन के बाद जो बहाली प्रक्रिया उन्होंने शुरू करवाई थी उसमें उनको मौका मिलेगा शिक्षक बनने का, वो सपना सपना ही रह जाएगा। आप देख सकते हैं गौरव प्रताप जी, हरिशंकर जी, आशीष, विपिन जी, प्रदीप जी, सब ने एक हज़ार पाँच सौ, एक हज़ार पाँच सौ, पच्चीस सौ इस तरह के रकम जमा किए हैं और ये रकम जमा हुआ है बिहार शिक्षक बहाली 2019 पर केस के सिलसिले में। पटना हाईकोर्ट में अगर ये केस हुआ तो आप समझ सकते हैं बहाली प्रक्रिया में और विलंब होना तय है। शिक्षा सुधार रोजगार का मकसद आपको जागृत करना है, आपको सचेत करना है। बिहार शिक्षक बहाली और अन्य शिक्षा जगत की बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहें शिक्षा सुधार रोजगार के साथ। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।